श्री कृष्ण कन्हैया लाल की जय। श्री निजानंद स्वामी की, श्री प्राणनाथ प्यारे की,
हक सूरत अति सोहनी दो जुगल किशोर, गौर मुख अति सुंदर ललित कोमल अति जोर।
ललिता कोमल अति जोर। श्री कृष्ण कन्हैया लाल की जय। पूर्ण ब्रह्म परमात्मा के दिव्य स्वरूप की बात की पचासवीं चौपाई में। अब ब्रह्मात्माओं की बात इसी में कर रहे हैं, ये कानों में। और रूहों की सूरतें जो असल अरस में तन, Paramdham की ब्रह्मात्माएं उनका जो स्वरूप है तो वो किस प्रकार से है, तो उसके लिए ये कह रहे हैं सो सहूर कीजिए हकैल में। उनको समझना हो तो जरा ब्रह्म ज्ञान से, ब्रह्म ज्ञान पर विचार करके तो उस पर चिंतन करके उसको समझ सकते हैं। देखो अपना तन मोमिना, तो ऐसा करके अपना तन, तुम्हारा अपना असली तन है ना Paramdham का, उसको तुम देखो तो तुम भी अक्षरातीत के स्वरूप हो, ये कहना चाह रहे हैं। उनके ही स्वरूप के अंदर तुम भी आते हो। खूबी खुशहाली ना आवे शब्द में, ना रंग रस बुधबान। तो अक्षरातीत धामधनी की विशेषताएं, उनके स्वरूप की, उनकी खूबी विशेषताएं, उनकी खुशहाली, वो कितने प्रसन्न रहते हैं। तो इनके विषय में कोई वो शब्दों के द्वारा ये बातें शब्दों में ये सीमित है ही नहीं, शब्दों के द्वारा व्यक्त ही नहीं कर सकते। खूब खुशहाली और खूबी खुशहाली दोनों फर्क है, ये ध्यान रखना। खूब खुशहाली करके वो खिलौने उनके लिए बताया है, और ये खूबी और खुशहाली ये अलग अलग है। ना रंग रस बुधबान, उनके रंग, उनके गौर वर्ण, उनके हृदय में प्रेम ही प्रेम भरा हुआ है, उनकी बुद्धि समझदारी, उनकी वाणी, तो ये इन, इनका कोई, इनका वर्णन ही नहीं हो सकता है। कोई ना आवे शोभा शब्द में। अक्षरातीत पूर्ण ब्रह्म परमात्मा की शोभा शब्दों की सीमा में नहीं आती है। मुख आरस खाबंद मेहरबान है, तो ऐसे पूर्ण ब्रह्म परमात्मा का मुखारविंद है जो पूर्ण Paramdham के स्वयं स्वामी है।
जैसी है आकसूरत और तिन वस्त्र भूषण, जैसे पूर्ण ब्रह्म परमात्मा का स्वरूप दिव्य है, शब्दातीत है, ऐसे उनके वस्त्र आभूषण भी दिव्य हैं और शब्दातीत हैं। जो शोभा देते न सूरतें सो क्यों कहे जाए जुवाइन। तो अक्षरातीत धामधनी के ऐसे दिव्य स्वरूप की शोभा बढ़ाते हों तो ये वस्त्र और आभूषण तो सो क्यों कहे जाए जुवाइन, उनको इन जुवा से, इस वाणी से कैसे बताया जा सकेगा, वर्णन ही नहीं हो सकेगा ना। दिल में जानो देव निमुना समझाऊं रूहों को। तो Prannath ji अपनी बात कह रहे हैं, मुझे लगता है बार बार कि कुछ उदाहरण दे करके ब्रह्मात्माओं को ये बात समझाऊं। खूबी दुनी की देख के लगाए देखो अरसों, तो इसलिए अब सबको तो Paramdham दिख नहीं रहा है, पता नहीं है, इसलिए दुनिया में जो दिखता है, दुनिया की विशेषताओं को लेकर के हम Paramdham की बात बता देते हैं। तो Paramdham में इसी प्रकार से है, ये समझना चाहिए, ऐसा करके बता देते हैं। बाकी Paramdham का कोई भी दृश्य अथवा Paramdham की कोई भी वस्तु दुनिया में बताई नहीं जा सकती, ऐसी है। हक अंग कैसे वर्ण वो इन्हें झूठी जुआ के बल। तो ये जिह्वा जिस जो वर्णन करना चाहती है तो तो झूठी है और उसकी शक्ति भी सीमित है, और पूर्ण ब्रह्म परमात्मा वो सत्य है, परम सत्य है, तो उनके स्वरूप का वर्णन कैसे करें। बाका अंग क्यों कर कहूँ यूं फेर फेर कहे अकल। तो बुद्धि बार बार यही विचार करती है कि ऐसे अखंड स्वरूप का वर्णन किस प्रकार से करें। तो वर्णन करने के लिए जिह्वा है, ये तो नश्वर तन की है। रूप रंग इत क्यों कहिए ले मसाला इत का। अब Paramdham के रूप रंग की बातें क्या कहें, ले मसाला इत का, इस दुनिया के शब्दों का अथवा दुनिया के सामग्रियों का उदाहरण लेकर के कैसे बताएं। ए सुकन सारे फनामी ने, दुनिया के शब्द तो सारे नश्वर हैं। अह का अंग अरस बक्का और पूर्ण ब्रह्म परमात्मा का स्वरूप है, वो तो Paramdham का है और अखंड स्वरूप है। इसलिए अखंड स्वरूप अनि अस्थिर आकारे शोभा कहूँ गणवे करीने स्नेह। तो इस आरंभ में ही ये कहा। रूप रंग गौर लालक, उनका स्वरूप रूप, रूप उनका रूप है, रंग है, उसको गौर है, लालिमा युक्त है, इस प्रकार बताएं। कहूँ नूर तेज रोशन, या तो उनका तेज है वो बहुत ज़्यादा चमक वाला है, इस प्रकार से कहूँ। ये शब्द सारे ब्रह्मांड के सारे शब्द तो दुनिया के हैं, अरस जरा उड़ावे सबन, Paramdham का तो एक कण भी है तो उसके सामने दुनिया का कोई अस्तित्व नहीं है। तो इन शब्दों से वहाँ का वर्णन कैसे करें। गौरह का अंग कहता हूँ, ए गौर अंग लाहुत, यदि पूर्ण ब्रह्म परमात्मा का स्वरूप का रंग है उसको गौर कह रहे हैं, गौर वर्ण कहें तो भी एक गौर अंग लाहोते, तो Paramdham का गौर वर्ण है, दुनिया का गौर वर्ण नहीं है। और कहूँ सुंदर सलू की उसमें सुंदरता है और बहुत कमनीयता है, तो ऐसी कांति है, ये छवि है अद्भुत है, तो दिव्य छवि है जिसका क्या वर्णन करें। चकलाई हकांगों के रूप जाने अरवा अरस, तो पूर्ण ब्रह्म परमात्मा के स्वरूप की सुंदरता तो उसको तो Paramdham की आत्माएं ही समझ सकती है। रूह जागी जाने खेल में जो हुई होए अरस परस, जो Paramdham की आत्मा इस खेल में भी जागृत हुई हो और जिसको परआत्मा के साथ में तादात्म्य संबंध का अनुभव हो रहा हो, वो अरस परस का तात्पर्य ऐसा हो रहा हो, तो ये आत्मा समझ सकती है, बाकी समझ में नहीं आएगा। जो रूह जगाए देखिए तो ठौर नहीं बोलन, यदि आत्मा को जागृत करके देखो तो कहने का कोई स्थान ही नहीं है, शब्दों के द्वारा बोल ही नहीं सकते हैं, बोलते बोलते तो वो चुप होना पड़ता है, ऐसा स्थान है ये तो। जो चुप कर रही है, यदि चुप हो जाएं, कुछ बोले ही नहीं तो, तो क्या ले आहार मोमिन, तो ब्रह्मात्माओं को कैसे संतुष्टि होगी। उनको तो चाहिए अक्षरातीत की कुछ बातें चाहिए, तभी वो, आ, उसमें दुनिया में टिक सकती है। तो ब्रह्मात्माओं को समझाने के लिए कहा गया है, बाकी तो बोला नहीं जा सकता, ये कहना चाह रहे हैं। मैं देखा दिल विचार के सुनियो तुम मोमिन, हे ब्रह्मात्माओं जरा सुनो, मैंने दिल से विचार करके ये देखा, देव निमुना दुनी अर्श का तुम देखियो दिल रोशन। तो मुझे ये लगा कि मैं दुनिया का उदाहरण Paramdham के लिए दे करके भी कि तुम्हारे हृदय को प्रकाशित कर दूं, ऐसा मुझे लगा, इसलिए तुम जरा मेरी बात पर ध्यान देना। कही कोमलता कमलन की और ज्योत जवेरन, तो दुनिया में कमल पुष्प तो उसकी कोमलता की बात कही, और ज्योत जवेरन यदि ज्योति की बात कही है तो जवाहरातों की बात कही है। रंग सुरंग जानवरों, तो जानवरों के रंग कहे तो उसमें बड़ी रंगी बिरंगी होते हैं पशु पक्षी वगैरह, तो, तो उन, उन, उनका उदाहरण दिया। कई स्वर मीठी जुआइना, और उनकी मीठी मीठी वाणी है उसकी भी बात कह दी। कई खुशबोए माए पंखियों, पक्षियों में भी वो अब Paramdham में तो क्या है, हमने तो यहाँ के जानवरों की यहाँ की उसको लेकर के इन शब्दों का प्रयोग करके बताया, किंतु Paramdham के पक्षी है उनके पंखों में तो उसमें भी, उसमें से तो सुगंध आती है। कई खुशबुएं माए फूलन, तो फूलों से भी सुगंध आती है। कई शोभा पशु पंखियों, पशु पंखियों की ऐसी शोभा बड़ी ही विशिष्ट प्रकार की है। कई नरमाई परन्ना, उनके पंख उसमें कोमलता भी बहुत ज़्यादा है। तो दुनिया में जो भी है उससे बहुत ही विशिष्ट है Paramdham में। तो फूल कमल का एक पसम, कैसी कोमल दुनी इन, तो ये फूल है तो उसमें कमल का उदाहरण दिया और ये कोमलता के लिए बता रहे हैं। और फिर वस्त्र वगैरह में पश्मीना का उदाहरण दिया, पसम कैसी कोमलता दुनीन, किंतु दुनिया में Paramdham की जैसी कोमलता कहाँ है? दुनिया में तो यही कोमल वस्तुएं हैं। फूल अतर चोबा मुस्क, फूल और उनके फूल का अतर उसकी और उसकी सुगंध, तो अतर की तरह से चोबा है वो भी सुगंध है। और उसका मुस्क बोलते हैं, मुस्कित शब्द है मूल में, तो उसमें मादकता है, तो वो बताया। जोत हीरा जवेरन, जोत जो उसकी चमक हीरा और जवाहरात उसकी तरह से चमक की बात कही है। तो इस प्रकार से कहा। तो ये दुनिया में जो जो अच्छी अच्छी चीज़ें हैं उनको चुन चुन करके बताया, तो वो उदाहरण दे रहे हैं। तो ये बताया तो इसका कारण ये है। अब दुनिया के पशु पक्षियों की प्रीति की भी बात बता रहे हैं। देखो प्रीत पशुअन की और देखो प्रीत पंखी न, दुनिया में पशु पक्षियों में भी प्रीत है। एक चले दूजा ना रहे, एक अब जोड़ा है तो एक मर जाता है तो दूसरा भी उसके वियोग में प्राण त्याग देता है। जीव जात माए छिन्न, उसका भी क्षण में ही तो उसका भी प्राण चला जाता है। तो Paramdham में छोटे बड़े जीव कई रंग के, वहाँ तो छोटे बड़े वो कई रंग के मिलेंगे, यहाँ तो एक दो रंग के ही मिलेंगे, Paramdham में तो कई रंग के मिलेंगे, छोटे से लेकर के बड़े तक। जानो के देह कुंदन, जैसे शरीर है तो वो ऐसा लगेगा कोई धातु का हो, जैसे कुंदन सोना के लिए सॉफ्ट सोना है उसके लिए कुंदन शब्द का प्रयोग किया है।
कई नकश कई बूटियाँ, ऐसे नक्काशी और बूटियाँ, ये ये दुनिया की बात, दुनिया के शब्द प्रयोग किए, किंतु वो विचित्र प्रकार की है। कई कांगरी चित्रामन, उसमें कांगरी है, चित्रामन अलग अलग प्रकार की कारीगरी है, वो बड़ी ही विशिष्ट है। इन बात केते कहूँ, कई खूबी बिना हिसाब, इस प्रकार कहाँ तक वर्णन करें। Paramdham की तो विशेषता पारावार रहित है। ले खुलासा इनका, छोड़ दीजिए झूठा ख्वाब। तो Paramdham का ये स्पष्टीकरण समझ करके तो दुनिया के ख्वाब मतलब स्वप्न की दुनिया के आकर्षण से आप हट जाओ। देख दुनी देखो अरस को, तो दुनिया में भी कुछ विशेषताएं उनको देख लो, और उससे तो लाखों करोड़ों गुना श्रेष्ठ Paramdham की विशेषता है, उनको देखो। दुनिया को एक तरफ देखो और Paramdham को दूसरी तरफ देखो। कई रंगों शोभे जानवर, तो Paramdham में तो एक एक पशु एक एक पक्षी कई रंग से सुशोभित है। सुख स्नेह खूबी खुशहाली, तो उनका सुख स्नेह ये सब उनकी खूबी खुशहाली, तो ये उनके उनकी ये विशेषता है। सुख स्नेह उनकी प्रसन्नता ये सब। कई मुख बोलत मीठे स्वर, तो उसमें कई मीठे मीठे शब्दों का उच्चारण करते हैं। जीव जल थल या जानवरों, कई केशों परन, जल या थल के जीवों जानवरों पशुओं पक्षियों उनके केश हैं, उनके पंख हैं, कई केश और परन। कई रंग खूबी देख विचार के ले अरस मसाला इन, तो उनमें कई रंग खूबी देख विचार के उनके रंगों की कई प्रकार की विशेषताएं उसको विचार करके ये देखना, ले अरस मसाला इन, तो इनके लिए ना Paramdham का मसाला, Paramdham की सामग्री लेकर के Paramdham के हिसाब से सोचना, दुनिया के हिसाब से सोचोगे तो, तो वो पूरी तरह से नहीं जान पाओगे। इन विध मैं केती कहूँ रंग खूबी खुशबोए, तो इस प्रकार मैं कहाँ तक कहूँ, इनके रंग की बात कहूँ, उनकी विशेषता की बात कहूँ और उनकी सुगंधि की बात कहूँ। परों फूलों चित्रामन, उनके पर पंख फूल, उसमें अलग अलग प्रकार के चित्रामन कारीगरी, ऐसे फूलों की कारीगरी है। कही प्रीत इनों की सोए, उसी प्रकार उनकी प्रीति है, वो भी विशिष्ट प्रकार की ही है। इन विध देखो निमुना, इस प्रकार उदाहरण को देखो।
जो झूठी जिमी का विचार, तो यदि झूठी जिमी में भी कई इतनी सुंदरता दिखाई देती है, उसको देख करके विचार करो, जब झूठी दुनिया में ऐसी सुंदरता है तो Paramdham में कैसी होगी, उस पर विचार करते रहो। तो कौन विद होशी अरस में जो शोभा वार न पारस मार, तो Paramdham में कैसी शोभा होगी जिसका कोई पारावार ही नहीं है। एक देखी विद संसार के और विद कई अरस, एक तो संसार की रीत बता दी और दूसरी Paramdham की वो विशिष्ट प्रकार की है वो बता दी है। साच आगे झूठ कछु नहीं, सत्य Paramdham के सामने दुनिया की विशेषताएं वो तो कुछ भी महत्व नहीं रखती है। कर देखो दिल दुरुस्त, इसलिए दिल को दुरुस्त करके देखो, उसको दिल को ठीक करके देखो। Paramdham के हिसाब से माइंड सेट कर लो, दुनिया के हिसाब से माइंड सेट करेंगे तो, तो कई बातों में कन्फ्यूजन होगा। Paramdham के हिसाब से माइंड सेट करेंगे तो स्पष्टता होगी। साच भौम की कांकरी उड़ावे जिमी आसमान, Paramdham की भूमिका की तो एक छोटी सी छोटा सा कण भी, उस कण के सामने दुनिया का कोई अभी उस कण के सामने भी दुनिया का कोई अस्तित्व नहीं है। ये उड़ाने का तात्पर्य ये है। कैसी होशी अरस खूबियाँ जो खिलौने अरस शोभान, तो Paramdham की विशेषताएं क्या होंगी। और Paramdham के जो खिलौने हैं ये पशु पक्षी वगैरह ना सब खेलने करने के साधन ही तो है एक प्रकार से, तो इनमें क्या विशेषता होगी जब दुनिया में भी इतनी सुंदरता है, कई जंग उसमें पशु पक्षी जंगलों में बड़े सुंदर दिखाई देंगे, तो Paramdham में तो उससे बहुत ज़्यादा मिलेंगे ना। सो खूब खिलौने देखिए इन्होंने मुना कोई ना है, इस प्रकार इनकी उसको इन खिलौनों की पशु पक्षियों की सुंदरता को देखो, खूब खूबी देखो निमुना कोई ना है, इनका उदाहरण दुनिया में कोई भी नहीं है। सिफत इनो ना कह सको, इनकी महिमा इनकी प्रशंसा तो हम बता ही भी नहीं सकते हैं। मेरी इन जुबाएं, मैं इस नश्वर देह की जिह्वा से उसका जैसा है उस प्रकार का वर्णन नहीं कर सकता, ऐसा कहना चाह रहे हैं। तो बड़ी ही विशिष्ट है। तब वो कई आगे की बातें, कई चौपाइयाँ एक जैसे मिलती है, तो अभी के प्रसंग को यहीं पर रखते हैं। श्री कृष्ण कन्हैया लाल की
मेरी इन जुआए
मेरे इन जुआएं
सो खूब खिलौने देखिए,
सो खूब खिलौने देखिए,
इनो निमुना कोई ना है।
इन्होंने मुना कोई ना
सिफत इनो ना कह सको,
सिफत इनो ना कह सको,
मेरी इन जुआए,
मेरी इन जुआए,
मेरी इन जुआए।
मेरी इन जुआए।
श्री कृष्ण कन्हैया लाल के, श्री सदगुरु महाराज के, श्री प्राणनाथ प्यारे के, shri5 navtanpuridham के, जगत गुरु आचार्य श्री 108 Krishnamani ji Maharaj के।
लाल की।
जय।